Hello divine souls, welcome back to my channel. चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँगी कि इस कनेक्शन की नियर फ्यूचर क्या है, नियर फ्यूचर में इस कनेक्शन में क्या हो सकता है। ओ my God, okay, there is always enough. Okay, तो आपके लिए बहुत कुछ आगे वेट करा है इस कनेक्शन में। अगर आप फील कर रहे हो कि कनेक्शन में स्टेबिलिटी नहीं है, लव जो बॉन्ड आप चाहते हो वो नहीं बन रहा है, या फिर ऐसा सोच रहे हो कि लव इनफ नहीं है, तो यहाँ पर आपको फील होने वाली है कि सब कुछ एनफ है, इस कनेक्शन में सब कुछ सही है। You see clear now owl spirit. Okay, तो हो सकता है गाइस यहाँ पर आप क्लियरली देख पाओ, इस कनेक्शन में आपको क्लैरिटी मिले कि फ्यूचर क्या है, आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं, आपके पार्टनर ट्रांसपेरेंट होंगे आपकी तरफ। इस कनेक्शन में ऐसा लग रहा है कि क्लैरिटी मिलने वाली है आपको इस कनेक्शन के regarding. What is coming next, और देखते हैं। Okay, truth in divine detours. Okay, तो डिवाइन की कुछ ऐसी प्लान है ना जो आपके सामने रिवील होने वाली है। हो सकता है आपने बहुत स्ट्रगल देखे हैं, ओके, और हो सकता है कि आप इस कनेक्शन में थे लेकिन कनेक्टेड नहीं थे उतने स्ट्रांगली। तो डिवाइन की क्या प्लानिंग थी, या अगर आपको ऐसा लग रहा था कि आप ही एक तरफा दे रहे हो इस कनेक्शन में, सामने से कोई एफर्ट नहीं आ रही है, तो वहाँ पर भी आपको आ, क्लैरिटी मिलेगी, आप फील करेंगे। ओके, आप फील करेंगे कि इस कनेक्शन में आगे क्या हो सकता है, आपको क्लैरिटी भी मिलेगी और साथ में हो सकता है कि आप दोनों ही इन्वॉल्व हो इस कनेक्शन में, आप दोनों का इक्वल एफर्ट हो नेक्स्ट इस कनेक्शन में। ओके, और आप दोनों ही ट्रस्ट करो इस कनेक्शन में डिवाइन पर, और आपको फील भी होगा कि इतने टाइम से जो जर्नी आपने देखी है इस कनेक्शन की, इसके पीछे रीज़न है, स्ट्रांगली रीज़न है। इसमें भी डिवाइन की एक बहुत लविंग प्लान है, इसमें भी आप दोनों की Reunion है। ओके, आपको समझ में आएगी डिवाइन की जो प्लानिंग है एकदम परफेक्ट है और आप दोनों ही नेक्स्ट यहाँ पर इस कनेक्शन में इन्वॉल्व होंगे। इस कनेक्शन के रिगार्डिंग आपको क्लैरिटी मिलेगी और यहाँ पर आपको फील होगा कि इस कनेक्शन में इनफ है। ओके, इस कनेक्शन में सब कुछ है।